प्लीज वीडियो को लाइक करें और दोस्तों और परिवार वालों के साथ शेर करना ना भूले तो आईए कहानी शिरू करते हैं शिरी राम जय जय राम एक दिन भगवान राम ने कहीं काम से भाहर जानों पड़ गयो जद सीता मया बोली कि हे भगवान मेरो तो बारा बरस को नितनेम है मैं आपकी कहानी कीने सुनाऊंगी जद भगवान बोल्या कि कुए की पाल पर जाकर बैठ जाईए बठी ने ओरता पानी भरन आवेगी तो तेरी कहानी सुन लेगी जद सीता माता कुए की पाल पर जाकर बैठ जी एक भव बठी ने आई वा रेशम जरी की साड़ी पहर रखी थी सोनने को घड़ो ले रख्यो तो जद सीता मया बोली भेन मेरो बारा बरसको नितनेम है तो मेरी कहानी सुन ले जद भव बोली मैं तेरो बारा बरसको नितनेम सुनूंगी तो मैंने देर हो जासी सासु घर में लड़ेगी बाभी की कहानी को नी सुनी और घर चली गई जद घर आई तो भीकी रेशम की साड़ी फटगी सुने को घड़ों मिट्टी को हो गयो जद सासु देखके बोली भव यो किंको दोश तिर पहली आई जद भव बोली सासु जी मैं तो कोई दोश कोने ले आई बस एक ओरत कुएं पे बैठी कवे थी कि मेरी कहानी सुन लो मैं सुनी कोनी तो अया हो गयो अगले दिन सासु बाई साड़ी पहर के गई बोई घड़ों लेके गई जब सीता माता बठे बैठी थी वे बोली मेरी कहानी सुन ले भेन जब सासु बोली कि एक बार छोट चार बार सुनूगी जब सीता माता कहानी कहनी शुरू करी राम आया लक्षमन आया देश का पुजारी आया नित नेम को नेम ले आया आओ राम बैठो राम तपी रसोई जीमो राम माकन मिश्री खाओ राम दूद बताशा पीयो राम सूत का पलका पोढ़ो राम शाल दुशाला ओढ़ो राम जद मैं बोलू राम ही राम राम समारे सबका काम खाली घर भंडार भरेगा सबका बेडा पार करेगा शिरी राम जै राम जै जै राम जद सासु बोली भेन तेरी कहानी तो भोती अच्छी है जद घरा गई जद रेशम जरी की साड़ी होगी सोने को घड़ो होगयो जद भव कहन लागी सासु जी थे आईया कईया कर लाई जद सासु बोली कि भव तु तो दोश लगा के आई थी मैं दोश उतार के आई हूँ वा सीता माता थी पुराने ने नयो कर दे खाली घर में भंडार भर दे लक्षमी जी को वास कर दे और जो भी इक्छा हो वा पूरी कर दे जद भव बोली अच्छा सासु जी जद इसी कहानी तो मन्ने भी सुना दो जद सासु बोली ले भाई तू भी सुन ले जद सासु भी ने फेर से खानी सुनाई जद भव बोली कि सासु जी यह कहानी तो भोत अच्छी है आपा रोज कहा करांगा अब सासु भव नहाती पुजा पाठ करती और नित नेम की सीता माता की कहानी कहती एक दिन उना की पड़ोसन आई बोली भेन जरा मन्ने आच दे दे जद भे बोली कि महें तो अभी आच जलाई कोनी जद भा बोली धे तो चार बजे से उठेडी हो इत्ती देर से के करो हो जट सासु भव बोली कि महिन हाया धोया पूजा पाठ करी सीता माता की कहानी कही जट परोसन बोली इसे के होगे है जट सासु बोली सीता माता की कहानी कहने से अटूट भंडार भर जागे सारा कारज सिध हो जागे जद पडोसन बोली भेन इसी कहानी तो मन्ने भी सुना दे जद सासु बोली ले भाई तू भी सुन ले वा पडोसन ने भी कहानी सुनाई जद पडोसन बोली भेन या कहानी तो मन्ने भोत अच्छी लगी जद पडोसन भी नितनेम एक सीता माता की कहानी कहन लागी जो सीता माता बिंके भी घर में भंडार भर दिया हे सीता माता जहियां उन सब के भंडार भरया बैयां सब के भरियो कहते, सुनते, हुकारा भरते आपने सारे परिवार के भरियो, महरे भी भरियो नितनेम बाबा की सीता माता की कथा राम आये, लक्षमन आये, देश के पुजारी आये, नितनेम का नेम लाये, आओ राम, बैठो राम, माखन मिश्री खाओ राम, दूद बताशा पीओ राम, सूत के पलना पोढ़ो राम, शाल दुशाला ओढ़ो राम, राम सवारे सब के काम, खाली घर भंडार भरेंगे, सब क बेड़ा बार करेंगे, जै राम, श्री राम, जै जै राम, सीता माता ये कहानी कहा करती थी, श्री राम सुना करते थे, एक दिन भगवान राम को किसी काम से बाहर जाना पड़ गया, सीता मैया कहनी लगे, भगवान, मेरा तो बारा वर्ष का नितनेम है, मैं अपनी कहानी क इसे सुनाओंगी। भगवान बोले ऐसा करना कुए की पाल पर जाकर बैठ जाना। जब औरते पानी भरने आएंगी तो तुम्हारी कहानी सुन लेंगी। सीता माता कुए पर जाकर बैठ गए। वहाँ एक बहु आई। उसने रेशंचरी की सारी पहन रखी थि और सोने का घरा ले रखा था। शीता मय्या बोली। बेहन, मेरा बारा बरस का नितनेम सुने। بहु बोली, मैं तेरा बारा बरस का नितनेम सुनूगी तो मुझे देर हो बहु बोली सासु जी कैसा दोश कुए पर एक औरत बैठी थी कह रही थी मेरी कहानी सुनले मैंने नहीं सुनी तो ऐसा हो गया अगले दिन सास वही साड़ी पेहन कर गई वही गढ़ा लेकर गई वहां सीता माता बैठी थी वो बोली माई मेरी कहानी सुनले सास बोली एक बार चार बार सुनूंगी। जब वो घर गई तो उसकी साड़ी फिर से रेशम जरीकी हो गई। घड़ा सोने का हो गया। बहु बोली, सासु जी तुम ऐसे कैसे कर लाई। तब सास बोली, बहु तू तो दोश लगा कर लाई थी, मैं दोश उतार कर आई हूँ। वो सीता माता थी, पुराने से नया कर देती है, खाली घर भंडार कर देती है, लक्षमी जी का वास कर देती है और जो इच्छा हो वो पूरी कर देती है। तब बहु बोली, अच्छा सासु जी, ऐसी कहानी मुझे भी सुना दो। तब सास ने कहा, ले भई, तू भी सुन ले। उसने बहु को कहानी सुनाई। तब बहु बोली, सासु जी, कहानी तो बहुत अच्छी है। तब सास बोली अब से हम इसे रोज कहा करेंगे अब सास बहु नहाती पूजा पाठ कर दी और नितनेम की सीता माता की कहानी कहती एक दिन उनकी पडोसन आई बोली बहन जरा आच दे दे वो बोली अभी हमने आच नहीं जलाई वो बोली तुम तो चार बजे से उठी हो तब से क्या कर रही हो वो बोली हम नहाय धोये पूजा पाठ करी सीता माता की कहानी कही पडोसन बोली इससे क्या होता है तब सास बोली सीता माता की कहानी कहने से अटूट भंडार भरते हैं सारे काम सिध हो जाते हैं तब पडोसन बोली बहन ऐसी कहानी तो मुझे भी सुना दे वो कहानी कहने लगी सीता माता ने उसके भी भंडार भर दिये हैं सीता माता जैसे उन सब के भंडार भर वैसे सब के भरना कहते सुनते हुखारा भरते सारे परिवार के भरना हमारे भी भरना